उत्रप्रदेश के एक और उपमुख्य मंतरी केशो प्रसाद मौरे जी हैं केशो जी प्रतिक्रिया बजट आ गया है बहुत सारी आ रही है यह बिक्सित भारत की एक मजबूत निव डाल दी गई तीसरी आर्थ ब्यवस्ता भारत बने या जो लच्छ था उसको पूरा करने का वाला यह आज का बजट है यह गरीबों के लिए समर्पित है जहां पांच साल तक प्रधान मंतरी गरीब कल्याणा नयोजना का रासन जो देश में अभी भी आवास हीन है जिनको रहने के लिए अपने घर नहीं है उनको घर देने की बात कहीं गई है जो कैंसर से प्रीडित रोगी है उनको एक बड़ी रहत प्रधान करने का काम किया गया है चाहे वो भारत की सीमाओं की सुरच्छा का सवाल हो और चाहे सर्विस के को विकास के पतपर आगे ले जाने का भी से हो सभी द्रिष्टी से बजट बहुत सांदार है जानदार है मानी प्रधान मंत्री जी को आधनिया बित मंत्री जी को और भारत सरकार के सभी मानी मंत्री गणों को इसके लिए बढ़ाई सर्विस सेक्टर युवाओं के लिए खासतों बड़ा इसमें जोगदान मिला है टैक्स लैब में बहुत चूप मिला है होगा और तीन लाग तक की आमदनी पर कोई टैक्स भी अब नहीं आएगा याज वित्मंत्री जी ने गोशना किये मैं उसका स्वागत करते है किसर प्रिशाद मौर उतर प्रदेश के उपमुखी मंद्री जी ना कहना था कि न सर्फ उतर भारत के लिए बलकि पुरोतर पस्चिम भारत तमाम साथ मूचे देश के लिए किसानों के लिए यवाओं के लिए महिलाओं के लिए सरकार ने अपने रास्ते विकास के खुल दिये हैं खाजाना खुल दिया है और विकास के नए आयाम जो है वो भारत इन बजट के माध्यम से पहुंचेगा